जब भी हम solar panel खरीदने की सोचते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं कि किस साइज़ का हमें solar panel लेना होता है, क्योंकि मार्केट के अंदर आपको कई अलग-अलग तरह के साइज़ के अंदर solar panel देखने को मिलते हैं। जैसी जिसकी रिक्वायरमेंट होती है वैसा पैनल वो खरीद सकता है, जैसे 50 वोट का, 100 वोट का, 150 वोट का, 200 वोट का, 325 वोट का, 440 वोट का, बहुत ही बड़े साइज़ तक भी आपको solar panel देखने को मिल जाते हैं। लेकिन सभी solar panel का जो यूज है हर कोई नहीं कर सकता है। अलग-अलग solar panel अलग-अलग इन्वर्टर या कंट्रोलर पर लगाए जाते हैं, जिसमें से इनका अहम होता है वोल्टेज। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसे आप पता कर सकते हैं किसी भी solar panel की वोल्टेज और करंट को, और कौन सी वोल्टेज रेंज के साथ में कैसा कंट्रोलर आपको लेना चाहिए या इन्वर्टर लेना चाहिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं solar panel के वोल्टेज और करंट को। जो solar panel है वो हमें वोट के अंदर देखने को मिलते हैं, जैसे कि 100 वोट का, 200 वोट का। तो जो हमारा solar panel है उसकी जो आउटपुट होती है वह वोल्टेज और करंट में होती है। तो जब हम वोल्टेज और करंट को मल्टीप्लाई करते हैं तो जो रिजल्ट आता है वो वोट में होता है, वही हमारी solar panel की आउटपुट पावर होती है। तो यहाँ पर हर solar panel के साथ में आपको एक स्टिकर दिया जाता है जिस पर उस solar panel की पूरी डिटेल लिखी होती है, कितने आउटपुट पावर का है, कितनी इसकी मैक्स वोल्टेज है, कितना इसका मैक्स करंट है और इसकी voc कितनी है, आईएससी कितनी है, ये सभी जानकारी आपको उसके पीछे ही दी जाती है। सपोज कीजिए कि कोई 440 वोल्ट का solar panel है तो उसकी जो आपको मैक्स वोल्टेज आउटपुट देखने को मिलती है वो 42 वोल्ट देखने को मिलेगी और जो मैक्स आउटपुट करंट होता है वो 10.5 एम्पियर करंट आपको देखने को मिलेगा। और वहीं पर जो voc रेंज है वो लगभग 45 वोल्ट देखने को मिलेगी। शॉर्ट सर्किट करंट आपको 11 एम्पियर देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो मैक्स पावर पर इसकी वोल्टेज होगी वो तो हमें पता ही है कि जब ये एक सर्टन कंडीशन में अपनी मैक्सिमम पावर आउटपुट देगा तब इसका जो वोल्टेज और करंट है वो V max और I max होता है। लेकिन जो voc होती है वो open circuit voltage होती है। जब हमारा solar panel किसी भी लोड के साथ में कनेक्ट नहीं होता है या इन्वर्टर के साथ में कनेक्ट नहीं होता है तब जो उसकी आउटपुट वोल्टेज होती है उसे हम voc कहते हैं और इसी को हमें मेजर करना होता है। तो इसको कैसे मेजर कर सकते हैं, इसका बड़ा ही आसान सा तरीका है। आप मल्टीमीटर की मदद से इसे चेक कर सकते हैं। सिंपली आपको जो solar panel के दोनों टर्मिनल है उसको मल्टीमीटर के साथ में जोड़ देना है और जो मल्टीमीटर है उसकी सेटिंग आपको डीसी पर सेट करनी है, क्योंकि जो हमारे solar panel की आउटपुट होती है वो डीसी के अंदर ही होती है। और डीसी करंट को मापने के लिए आपको यूज करना पड़ेगा क्लैंप मीटर का। क्लैंप मीटर आपका मल्टीमीटर की तरह भी काम कर सकता है और क्लैंप मीटर की मदद से आप करंट को बड़े ही आराम से माप सकते हैं। इसके लिए आपको अपने solar panel की दोनों वायर को शॉर्ट करना है, यानी कि आपस में उनको जोड़ देना है और क्लैंप मीटर लगाकर वहां पर आप उसका करंट माप सकते हैं।
लेकिन जो आप ये मेजरमेंट करेंगे ये आपको हर एक कंडीशन में अलग-अलग देखने को मिलेगा। अगर आप सुबह ट्राई करेंगे तो इसकी जो आउटपुट पावर है वो कम मिलेगी, दोपहर को करेंगे तो आपको ज़्यादा मिलेगी, शाम को करेंगे तो फिर से कम मिलेगी। तो यहाँ पर जो इसकी मैक्सिमम आउटपुट पावर होती है वो एक सर्टेन कंडीशन में ही आपको उतनी मिलती है, अदरवाइज आपको हमेशा आउटपुट पावर कम ही देखने को मिलेगी। और हमारे पास जो सर्टेन कंडीशन है वो कभी भी नहीं होती है, इसलिए आपको solar panel की जो आउटपुट है वो हमेशा उसकी लिखी हुई पावर से कम देखने को मिलती है। इसके अलावा हमारे पास दूसरा तरीका होता है, आप किसी भी कंट्रोलर या इन्वर्टर के साथ में उससे पता कर सकते हैं। काफ़ी इन्वर्टर और कंट्रोलर में आपको ये फीचर देखने को मिलता है जहां पर आपको डिस्प्ले पर ही दिखा दिया जाता है कि कितने हमें solar panel से वोल्टेज और करंट मिल रहा है। जो करंट और वोल्टेज होता है उसकी आपस में आप गुना करेंगे तो जो आउटपुट पावर निकल के आएगी वही आपके solar panel की आउटपुट पावर है और वो solar panel उस समय पर उतनी पावर जनरेट कर रहा है। तो जैसा कि वीडियो में आप देख सकते हैं, स्मार्टन कंपनी का ये solar charge controller है MPPT टाइप का। इसके अंदर हमें दिखा देता है कितनी पावर हमें solar panel से मिल रही है और कितनी पावर से ये बैटरी को चार्ज कर रहा है। तो ऐसे आप बड़ी ही आसानी से solar panel की आउटपुट करंट या वोल्टेज को माप सकते हैं। अब बात करते हैं कि मापने की जरूरत क्या है। यहाँ पर करंट को आपको मापने की इतनी जरूरत नहीं होती है, जो मेनली हमारी वोल्टेज होती है या voc रेंज कहें उसको मापना बड़ा ही जरूरी होता है। हालांकि solar panel के पीछे आपको स्टिकर में दे दिया जाता है, तो यहाँ पर जो आउटपुट वोल्टेज होती है उसको ध्यान में रखकर ही आपको solar panel या solar charge controller खरीदना होता है या इन्वर्टर खरीदना होता है। सपोज कीजिए आपके पैनल की voc 45 वोल्ट है, तो आपका जो solar charge controller है या इन्वर्टर है वो इस voc रेंज को सपोर्ट करना चाहिए, तभी आप इस solar panel का उपयोग कंट्रोलर या इन्वर्टर पे कर पाएंगे। और अगर आपने पहले ही कोई कंट्रोलर या फिर इन्वर्टर खरीद लिया है तो उसी के आधार पर आपको फिर solar panel खरीदना होगा। यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए बात करें, आपने स्मार्ट कंपनी का PWM टेक्नोलॉजी का solar charge controller खरीद लिया जो कि 50 एम्पियर करंट रेटिंग के साथ में आता है। अगर उसको आप सिंगल बैटरी पर यूज करते हैं तो आपको 25 वोल्ट voc वाले solar panel का ही उपयोग करना पड़ेगा जो कि 12 वोल्ट के माने जाते हैं। इसके अलावा अगर आपने उसे डबल बैटरी पर लगा दिया, अब आप उसको यूज कर सकते हैं 72 सेल या 144 सेल वाले solar panel के साथ में, जो कि सपोर्ट करता है 50 वोल्ट की voc रेंज को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो solar panel है उसकी वोल्टेज का कितना महत्व है। तो यहाँ पर आपको solar panel की वोल्टेज यानी कि voc का पता होना चाहिए, तभी आप solar panel को कंट्रोलर के साथ में यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने काफ़ी टेस्टिंग के अंदर ये देखा है कि किसी solar panel की अगर voc रेंज 48 वोल्ट है और उसे जब हम 45 वोल्ट की voc सपोर्ट करने वाले कंट्रोलर के साथ में लगाते हैं तो सुबह वो काम कर देता है, लेकिन जब दोपहर में हम उसको लगाते हैं तो हाई वोल्टेज का एरर वहां पर आ जाता है, क्योंकि उस समय solar panel अपनी मैक्स पावर पर होता है। इस बात को विशेष ध्यान रखना है।
कि जो solar panel है उसकी voc से ज़्यादा ही voc सपोर्ट करने वाला solar चार्ज कंट्रोलर खरीदें। यहाँ पर आशा पावर कंपनी के अंदर MPPT टाइप के जो solar चार्ज कंट्रोलर आते हैं या loom solar कंपनी के अंदर सोलर कंट्रोलर आते हैं, इनकी voc रेंज काफ़ी हाई होती है, तो हाई voc वाले solar panel के लिए इनका उपयोग आप कर सकते हैं। अगर कम voc वाला solar panel का उपयोग करना है तो स्मार्ट एंड कंपनी के अंदर भी आपको MPPT और PWM दोनों चार्ज कंट्रोलर देखने को मिलते हैं। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर इसके बारे में अभी भी आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।